हेलो फ्रेंड, मैं आनंद राज आप सबको भी देखिए CTET का कल से यानी सत्ताईस तारीख से, सत्ताईस तारीख के शाम से आपका फॉर्म फिलअप हो रहा है। इसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है पहले आओ पहले पाओ वाला centre वाला सुविधा है। तो अभी देखिए अभी सात बजकर सत्ताईस मिनट हो रहा है और अभी अट्ठाईस तारीख है, यानी आज अभी का अपडेट बताते हैं कहाँ पर कितना सीट खाली है। Bihar का बताएंगे फिर अदर का भी बताएंगे। तो देखिए Bihar में कहाँ कितना सीट है, तो देखिए आप यहाँ से सेलेक्ट कीजिएगा, का फॉर्म फिलअप कर रहे थे तो Bihar सेलेक्ट कीजिएगा और फिर यहाँ से आइएगा। हम पहले देख लेते हैं muzaffarpur में कितना सीट है, समझे। तो देखिए muzaffarpur में टोटल आपका सीट है सत्रह हज़ार सत्रह सीट है, समझे। और यहाँ पर भी फॉर्म फिलअप हो चुका है तीन हज़ार आठ सौ तिरपन फॉर्म अभी तक फिलअप हो चुका है। टोटल वैकेंट सीट है आपकी तेरह हज़ार एक सौ चौंसठ, समझे। फिर हम patna में आते हैं। patna में इस बार सीट है एक लाख चवालीस हज़ार एक सौ चवालीस सीट है, जिसमें से पच्चीस मतलब दो हज़ार पाँच सौ चौरानवे सीट फॉर्म गिर चुका है। एक लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ पचास सीट क्या है अभी खाली है, समझे, patna का। फिर उसके बाद आरा में आइएगा तो आरा में आपका सीट दिया हुआ है इस बार आठ हज़ार आठ सीट है, जिसमें से पाँच सौ सैंतालीस सीट आपका क्या हो गया फिल हो चुका है। सात हज़ार चार सौ इकसठ सीट अभी है, यानी अभी का अपडेट बता रहे हैं सात बजकर अट्ठाईस मिनट और 28 April जो फ्राइडे आज का दिन है, समझे। फिर उसके बाद है आपका आरा के बाद हो गया आपका आरा के बाद आपका दरभंगा देख लेते हैं। दरभंगा में आपका ग्यारह हज़ार ग्यारह सीट है, जिसमें से चार हज़ार, चार हज़ार सात सौ पाँच सीट फॉर्म गिर चुका है, आपका छः हज़ार तीन सौ छः सीट बाकी है, समझे, दरभंगा में। फिर उसके बाद आप आइएगा भागलपुर में, तो भागलपुर में इसमें इस बार सोलह हज़ार सोलह सीट दिया हुआ है, जिसमें से उन्नीस सौ बानवे सीट भर चुका है, अभी चौदह हज़ार चौबीस सीट बाकी है, समझे। भागलपुर के बाद आपका गया में आते हैं तो गया में आपका सोलह हज़ार सोलह सीट दिया हुआ है, जिसमें से छः सौ सतहत्तर सीट फुल हो चुका है, पंद्रह हज़ार तीन सौ उनचालीस सीट बाकी है, समझे। ये Bihar का हो गया, ये किसका हो गया आपका Bihar का हो गया, समझे। अब ये सब आपका Bihar का हो गया, समझे। अब इसके बाद हम अदर का भी देखना चाहते हैं तो अदर के लिए आप चल जाइएगा जो स्टेट का, जैसे मान लीजिए हमको देखना है आपका यूपी का देखना है, मान लेते हैं हम उत्तर प्रदेश का देखते हैं, तो उत्तर प्रदेश में चल जाइएगा। मान लीजिए हमको बनारस का देखना है या गोरखपुर का देखना है, गोरखपुर का देखना है तो गोरखपुर में सीट है सैंतालीस हज़ार सैंतालीस, जिसमें से पाँच सौ छब्बीस सीट फुल हो चुका है, छियालीस हज़ार पाँच सौ इक्कीस सीट है। तो ऐसे आप देख सकते हैं कहाँ कितना सीट है, समझे। ऐसे आपको हमेशा अपडेट फॉर्म भरने का भी बताएंगे कैसे करना, समझे। Thank you.